हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसा नाश्ता बनाने जा रहे हैं जो बहुत ही कम सामान में 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है दो उबले हुए आलू, एक बड़ा प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया और दो हरी मिर्च को मैंने महीन महीन काट लिया है, आधा कटोरी बेसन और एक कटोरी मैंने पोहा लिया है। तो सबसे पहले हम पोहे को जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। पोहे को हम एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे और इसमें हम उबले हुए आलू को ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो आलू को हाथों से भी मैश कर सकते हैं। ध्यान रखें, अगर आलू को हाथों से मैश करके डाल रहे हैं तो उसमें टुकड़े नहीं होने चाहिए, इससे नाश्ता अच्छा बनता है। और अब हम इसमें आधी कटोरी बेसन डाल देंगे। बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अब हम इसमें ढेर सारा हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, इससे बहुत ही चटपटा टेस्ट आएगा। और एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। इन्हें हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बिना पानी के ही प्याज और आलू के मॉइस्चर से ही यह एक डो जैसा बन जाता है। अब हम हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे जिससे यह चिपके नहीं, और नींबू जितना हाथों में थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। आप चाहें तो इसे ऑयल शेप में, लंबे शेप में या गोल शेप में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ टिक्की के शेप में बना रही हूँ। तो थोड़ा सा किनारे किनारे हम जो फटा-फटा सा दिख रहा है उसको हम बराबर कर लेंगे, जिससे ऑयल एब्जॉर्ब ना करे और यह बढ़िया टिक्की बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरह से हम सभी टिक्की तैयार कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक पैन में दो बड़े चम्मच ऑयल गरम कर लिया है और अब हम इसमें इन टिक्कियों को डाल देंगे। जितनी टिक्कियाँ पैन में आ जाएं उतनी टिक्की ही इसमें डालें और एक तरफ से हल्का फ्राई होने के बाद हम इसे इन्हें दूसरी तरफ पलटेंगे। तो दोस्तों, ये टिक्कियाँ एक तरफ से अच्छी तरह से सीख गई हैं और अब हम इन्हें पलटकर दूसरी तरफ भी ऐसे ही गोल्डन होने तक सेक लेंगे। यह ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। ये टिक्कियाँ ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करती हैं, तो ये अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो दोस्तों, इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। इसी तरह से हम बाकी बच्चे टिक्कियों को भी फ्राई कर लेंगे।
मैंने यहाँ पर इन्हें सेलो फ्राई किया है, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। यकीन मानिए ये टिक्की इतने कम सामान में इतना टेस्टी बनता है कि आप इन्हें बार-बार बनाना चाहेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, कमेंट्स करें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।